नमस्कार दोस्तों, आज एक नए एस्ट्रोलॉजिकल विषय लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। आशा करता हूँ आपको इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। मित्रों, ये विषय है राहु की महादशा का फल। अक्सर लोगों में ये जिज्ञासा रहता है कि राहु की महादशा चल रही है या आने वाली है, कैसा रहेगा। मैं बता दूं मित्रों, राहु और केतु दोनों छाया ग्रह हैं, किसी राशि के स्वतंत्र स्वामी नहीं है। इस पर भी इनकी उच्च राशि, स्वराशि और मूल त्रिकोण राशि की कल्पना कर ली गई है। इस बारे में विद्वानों के अलग-अलग मत भेद हैं। कोई राहु की उच्च राशि वृषभ मानता है तो कोई मिथुन और मूल त्रिकोण राशि कर्क अथवा कन्या। कुछ विद्वान कन्या राशि को राहु का स्वस्थान भी मानते हैं। वृषभ, मिथुन और कन्या राशि में राहु अशुभ फल नहीं करता। यहाँ हम मित्रों राहु की उच्च राशि उच्च राशि मिथुन और स्व राशि कन्या को निश्चित कर फलाफल की बात करेंगे। वैसे राहु प्राय किस जिस राशि में होता है उस राशि के अधिपति ग्रह के अनुसार तथा जिस ग्रह के साथ स्थित होता है उस ग्रह के स्वभाव के अनुसार फल प्रदान करता है। ज्योतिष का एक मौलिक सिद्धांत है कि राहु शनि के समान एवं केतु मंगल के समान फलाफल देते हैं। यदि कुंडली में राहु उच्च राशि का स्वक्षेत्री शुभ ग्रहों से युक्त या दृष्ट होकर केंद्र अथवा त्रिकोण में बैठा हो तो अपनी दशा में शुभ फल ही प्रदान करता है। शुभ राहु की दशा में आकस्मिक रूप से सभी कार्य संपन्न होते हैं। भाग्यस्थानस्थ शुभ राहु की दशा में अनेक क्षिपित रूप से भाग्योदय होता है एवं जातक को प्रचुर मात्रा में लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। राहु चूंकि राजनीति का कारक ग्रह है, अतः यदि शुभ राहु आय भाव में हो तो जातक राजनीति में घुस जाता है तथा चुनाव जीतकर विधानसभा या लोकसभा का सदस्य बन जाता है। दूसरे अच्छे योग हो तो जातक मंत्री पद भी प्राप्त कर लेता है। न्यायालय में लंबित केसों में उसे विजय मिलती है। मित्रों परिजनों का सहयोग प्राप्त होता है तथा जातक समाज में मान सम्मान पा लेता है। उपहार में वाहन और आवास की प्राप्ति होती है। तीर्थाटन पर जाने के अवसर आते हैं। नई नई योजनाएं बनती है और उन्हें क्रियान्वित करने में दूसरों का सहयोग भी मिल जाता है। मित्रों, ये भी सत्य है कि जैसे आकस्मिक रूप से जातक उन्नति करता है वैसे ही उसकी अवनति भी आकस्मिक रूप से ही होती है। यदि राहु पाप क्षेत्री, पापी ग्रहों से युक्त या दृष्ट हो तो अशुभ फल भी आकस्मिक रूप से ही मिलते हैं।
जातक को सर्पदंश का भय रहता है, पशु द्वारा चोट मारे जाने की संभावना रहती है, किसी ऊंचे जगह से गिरकर चोट लगने की पूर्ण संभावना रहती है। जातक के विरोध में कोई कॉन्स्पिरेसी होने की पूर्ण संभावना रहती है। शत्रु छिपकर घात करते हैं, बुद्धि भ्रमित और भ्रष्ट हो जाती है। चित्त भ्रम के कारण जातक व्यर्थ में इधर उधर घूमने लगता है, लेकिन कोई सहायक दृष्टिगोचर नहीं होता। देह में वात की कुपित हो जाने के कारण जातक के मन में भय समा जाता है। जातक का परिजनों या मित्रों से झगड़ा भी हो जाता है। मैं बता दूं मित्रों, यदि जातक नौकरी करता हो तो उसका स्थानांतरण बहुत दूर होता है तथा वो अपने उच्च अधिकारियों द्वारा दंडित भी होता है। आर्थिक स्थिति इतनी बिगड़ जाती है कि जीवन यापन करना कठिन हो जाता है। अनैतिक तरीके से आय को बढ़ाने का मन बनता रहता है, लेकिन पकड़ा भी जाता है। कारावास का दंड मिलता है या नौकरी से हाथ धोना पड़ता है। प्रेम प्रसंगों में असफलता भी मिलती है, बदनामी होती है। प्राय वृषभ, कन्या, मेष और सिंह राशि में स्थित राहु कुछ अच्छे फल देते हैं। प्राय राहु की दशा का पूर्व काल दुखमय ही बीतता है। अंतिम काल में किंचित सुख की प्राप्ति होती है। शत्रु स्थानस्थ पापी राहु की दशा में धन एवं संतति की हानि होती है। चोर, अग्नि, परिजनों से भय तथा जंगली पशुओं द्वारा मारे जाने का आशंका बनी रहती है। अष्टमस्थ पापी राहु की दशा में परिवार में मृत्यु से शोक, छाती में पीड़ा, पद अवनति आदि फल मिलते हैं। व्यय भावगत राहु की दशा में मानसिक परेशानी, कुटुंब से वियोग, विदेश आवास, धन संपत्ति का विनाश और रोगों से पीड़ा जैसे फल मिलते हैं। मित्रों, आशा करता हूँ राहु के फल से आपको लाभ मिला होगा। आने वाले समय में और भी astrology संबंधित मेरा अनुभव आपके सामने लाऊंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा। धन्यवाद।